जब भी मार्केट से हम धनिया पाउडर लेके आते हैं ना, तो ना तो उसमें खुशबू होती है और ना ही उसमें वो स्वाद होता है जो हम घर पे तैयार करते हैं, और साथ ही वो बहुत जल्दी ख़राब भी हो जाता है, यानी हल्के फुल्के उसमें कीड़े लग जाते हैं। तो आज मैं आपको घर पर ही बनाना सिखाऊंगी धनिया पाउडर और साथ ही इसमें एक ऐसी ट्रिक बताऊंगी जिससे आपका धनिया पाउडर है वो सालों साल भी ख़राब नहीं होगा।
चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो धनिया पाउडर बनाने के लिए गाइस मैंने यहाँ पे लिया है साबुत धनिया, जिसे सूखा धनिया भी बोलते हैं, और मैंने ये बड़ा सा बोल लिया है। आपको जितनी क्वांटिटी में बनाना है उस हिसाब से आप ले लीजिएगा, क्योंकि एक बार हम बना के रख देंगे ना तो ये बिल्कुल भी आपका ख़राब नहीं होगा और इस बात की गारंटी मैं लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे साबुत धनिया ले लिया है। ये मार्केट से जब हम साबुत धनिया लाते हैं ना तो हल्की सी इसमें नमी होती है। ये देखिए ऐसे दबा के देखेंगे ना तो इसमें हल्की सी नमी होती है। तो सबसे पहला काम हमने करना है इसकी नमी निकालने का, तभी जाके हमारा धनिया पाउडर है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और सालों साल चलेगा। तो मार्केट से हम जो धनिया पाउडर लाते हैं ना उसमें बिल्कुल भी वो वाली खुशबू नहीं होती जो आज हम घर पे बना के तैयार करेंगे। सबसे पहले हमने कढ़ाई को थोड़ा सा गर्म कर लेना है और लो फ्लेम पे धनिया को हमने तीन से चार मिनट तक क्रिस्पी होने तक भून लेना है। यानी जब हम ऐसे तोड़ के देखेंगे ना तो ऐसे ये पूरा बिखर जाना चाहिए, यानी कि इसकी सारी की सारी नमी हमने निकालनी है, बिल्कुल भी इसे जलाना नहीं है, ज़्यादा पकाना नहीं है। लो फ्लेम पे बस इसकी नमी हमने निकालनी है। तो हमने अच्छे से इन्हें भून लिया है, यानी इसकी सारी नमी हमने निकाल ली है। इसको ठंडा होने के लिए थोड़ी देर हम रख देंगे। जब हल्का से ये ठंडा हो जाए ना तो ऐसे मिक्सी ग्राइंडर जार हम लेंगे और इसमें डाल के इसे हम अच्छे से पीस लेंगे। और लास्ट में मैं आपको ये भी बताऊंगी गाइस कि क्या इसमें हम डालेंगे जिससे हमारा धनिया पाउडर है वो सालों साल भी ख़राब नहीं होगा। तो वो सीक्रेट चीज़ देखने के लिए वीडियो को एंड तक देखना बेहद ज़रूरी है। तो ये देखिए धनिया पाउडर मैंने अच्छे से पीस लिया है। अब एक ऐसी छलनी हम लेंगे और इसमें हम छान लेंगे। ये स्टेप करना बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन मैं इसलिए कर रही हूँ ताकि ये बिल्कुल बारीक मार्केट स्टाइल हमें दिखे। कई लोगों को धनिया का हल्का सा भी छिलका आ जाए ना तो वो टेस्ट में अच्छा नहीं लगता, तो इसलिए मैं इसको छान रही हूँ। और ये देखिए मैंने सारा का सारा धनिया पाउडर है वो बना लिया है। अब बारी आती है उस सीक्रेट इंग्रेडिएंट की जो हम इसके अंदर डालेंगे और जिसके डालने के बाद है हमारा धनिया पाउडर है बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और आपको मैं इसको स्टोर करने का तरीका भी बताऊंगी कि कैसे इसे स्टोर करना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे आधा चम्मच से थोड़ा सा कम लिया है नमक। जी हाँ, हम इसमें डालेंगे नमक। नमक डालने से हमारा जो धनिया पाउडर है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और ना ही इसमें कीड़े लगेंगे। तो ये सालों साल हमारा चल जाएगा। एक बार आपने बना के रखना है। और जो धनिया पाउडर हमने घर पे बनाया है ना आप यकीन नहीं करेंगे, मार्केट वाले धनिया पाउडर से काफ़ी ज़्यादा बेहतर इसकी खुशबू है और साथ ही ये स्वाद भी बहुत ही अच्छा देता है। तो आप इसे घर पर ही बनाएं जहाँ तक हो सके, और बाहर का जो आता है ना उसमें मिलावट भी होती है। और अब बारी आती है इसको स्टोर करने की। तो मैं आपको बता दूं कि आपने कोई भी एयर टाइट कंटेनर लेना है और उसके अंदर इस पाउडर को डाल देना है। बिल्कुल भी नमी या हवा उसके अंदर नहीं जानी चाहिए, तभी जाके आपका जो धनिया पाउडर है बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो खूब सारा आप धनिया पाउडर बना के एक साथ एयर टाइट कंटेनर में रख दीजिएगा और थोड़ा सा बाहर निकाल लीजिएगा जो आप डेली यूज़ में लाते हैं। बाकी का अगर कांच का एयर टाइट कंटेनर है ना तो वो और भी ज़्यादा बेस्ट है। तो आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर ही बताइएगा और पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए।